यदि आपके PF account में आपका father name, mother name या फिर relationship change करना हो, update करना हो या correction करवाना हो तो अब इसके लिए EPFO ने एक नया document list जारी कर दिया है new document list के हिसाब से total 7 ऐसे document है, जो की लगा करके आप अपने इन corrections को बड़े ही आसानी से करवा सकते हैं अब यह जो भी 7 document है, EPFO ने यहाँ पर बताया है, जो इन में से पहला document है, वो passport आप mother या father अब यहाँ पर EPFO ने बोला है कि आपके mother या फादर का कोई passport बना हुआ है, तो वो लगा करके आप correction करवा सकते हो, हलाकि EPFO को यहाँ पर जो PF member है, जिसके खाते में correction करना है, उनके passport को मांगना चाहिए था, लेकिन EPFO ने ऐसा नियम बनाया है, तो इसको कोई टाल नहीं सकत है, आपको यह अगर आपके पास है, तो आप correction करवा सकते हैं, अनिता दूसरे document के साथ आप जा सकते हैं, अब जो दूसरा document है, यहाँ पर बताया गया है कि अगर आपके पास रासन कार्ड या फिर PDS कार्ड है, तो वो लगा करके अपना correction करवा सकते हैं, इसके अलावा जो थर्ड डोक्युमेंट बताया गया है इपफो के तरफ से CGHS या फिर ECHS या फिर MediClaim Card है आपके पास जो कि फोटो के साथ होना चाहिए और जो कि Central Government या फिर State Government या फिर किसी Public Sector Undertaking PSU के द्वारा जारी किया गया है तो वो लगा करके आप अपना करेक्शन करवा सकते हैं इसके अलावा Pension Card है आपके पास तो भी आप करेक्शन करवा सकते हैं जो पांचवा डोक्युमेंट या पर बताया गया है कि Birth Certificate अगर आपके पास है तो आप करवा सकते हैं बले किसी नगर निकम के द्वारा जारी किया गया है या फिर गोर्मेंट के द्वारा जो भी local bodies है यानि कि जो भी सरकारी संस्थान है उसके द्वारा आपको जारी किया गया है तो वो भी आप लगा सकते हैं अब इसके अलावा या तो आप तालुका से बनवा करके लगा सकते हैं या फिर तवसील से कोई बना हुआ है तो वो भी आप लगा सकते हैं यानि कि सम्मिलाजुला कि अगर आपके पास birth certificate है तो आप अपना correction करवा सकते हैं इसके अलवा जो छटा document आपके बताया गया है कि मेरी certificate जो कि government के द्वारा issue किया गया हो वो आप लगागर के अपना correction करवा सकते हैं इसके अलवा जो सात्वा और last document बताया गया है photo ID card आपके पास हो जो कि central या state government के द्वारा चारी किया गया हो या फिर जन आधार मन रेगा या फिर army canteen card आपके पास हो इन में से कूछ भी है कोई भी document है तो आप इनको यूज करके अपना correction करवा सकते हैं अब आला कि यहाँ पर total 7 document बताये गये हैं father name, mother name या फिर relationship update चेंज करने के लिए अब ऐसा नहीं है कि यह 7 के 7 document आपके पास होना चाहिए इन में से कोई भी 1-2 document हो तो आप उनका यूज करके अपना correction बड़े ही आसानी से करवा सकते हैं तो friends, I hope यह आप समझ पाये होंगे कि father name, mother name और relationship update करने के लिए जो नए document list हैं वो क्या है इस वीडियो को आप अपने दोस्त मित्रों के साथ free or cost किसी भी platform पे share करके उनकी भी सायता कर सकते हैं, उनको भी बता सकते हैं आपके मन में कोई भी बिचार हो, कोई भी suggestion हो, समाधान हो तो वो आप नीचे comment box में comment करके बता सकते हैं आप सभी लोग के comment में जरूर पढ़ता हूँ इसके साथ मिलते हैं किसी next informative वीडियो में तब तक के लिए जे हिंग जे भारत बंदे मातर हूँ